प्रत्याशी भी काफी खुश नजोर आए और इसी बीच मद्दान करने वाले लोग में भी एक अलगी उत्सा देखनों को मिला है लोग सुभा से ही लंबी-लंबी कतारों में मद्दान करने के लिए अपने मद्दान का उपियोग करने के लिए निकल कर सामने आ रहे हैं कहीं से प्रत्याशियों ने वोटरों को लुभाने के लिए मिठाईयां बाटी तो कहीं साडियां कहीं शराब बाटी गएं वहीं कहीं पैसे लगतार अलग-अलग जगु से अलग-अलग मामले भी सामने आ रहे हैं आज पहले चरण का मद्दान प्रारंब हो चुका है अठारा जिलो में आज मदान होना है आप विज्वल्स के माद्यम से भी हम आपको दिखा रहे कि किस तरह वृद्ध भी सामने निकल कर मद्दान करने आ रही है वहीं बता दे कि अपने मद्दान का उप्योग करने के लिए सभी लोग काफी उत्साह से बाहर निकल कर सामने आ रहे हैं त्रीस्त्रेय पंचाय चुनाव के पहली चरण का मद्दान शुरू हो चुका है अठारा जिलो में आज मद्दान होना है और इस बीच मद्दाता काफी खुश नज़रा रहे हैं वहीं कहीं प्रत्याशियों ने वोटरों को लुभाने के लिए शराब का वितरन किया तो कहीं साडियों का कहीं पैसे बाढते हुए प्रत्याशि पाए गए तो कहीं शराब बाढते हुए विजवल्स के माध्यम से देख सकते हैं कि किस तरह शराब बाढते हुए प्रत्याशी पाए गए हैं कारवाई भी की जा रही है 33 पंचाय चुनाव का अगाज हो चुका है और इस बीच प्रत्याशी लगतार वोटरों को लुभाने के कारे में भी लगे हुए है आज सुभा से ही लंबी-लंबी कतारे लगी हुई है कोर्ना गाइडलाइन्स की कई बार धजिया भी उड़ाई जा रही है विजल्स के मादियम से हमने लगतार आपको दिखाया कि किस तरह वोटर को लुभाने के लिए अलगलाग कारे किये चा रही है विजल्स रुक करता है बुलिटिन की ओर आज त्रेस्रिया पंचाज चुनाव का अगाज हो चुका है पहले चैनल का मद्दान होना है और इस बीच आगरा से एक ख़बर सामने आई है ग्रामीनों ने मद्दान करने का बहिशकार किया है दूसरे प्रत्याशियों पर दबंगई के आरूप भी लगाए गया है यूपी के 18 जिनों में पंचाज चुनाव के पहले चरण की वोटिंग हो रही है आगरा में पंचाज चुनाव को लेकर ग्रामीनों में काफी आक्रूश देखने को मिल रहा है जानकारी के मताबिक ग्रामीनों का बूत को लेकर दूसरे प्रत्याशियों पर दबंगई के आरूप लगाए जा रहे हैं और हंगामा भी काटा गया है गौर तलब है कि जैसे ही पुलिस प्रशासन को इसे बात की जानकारी मिली फॉरण मौके फर पहुँच कर ग्रामीनों को समझाने का कारे किया गया और कारवाई में प्रशासन जुट गया वही महोबा वे भी भारी भीड देखने को मिली है प्रश्याशियों के लिए लगतार वोटर बाहर निकल कर वोट करने के लिए निकले हैं और वही भारी भीड देखने को मिली है लगतार कूर्णा गाइडलाइन्स की धजिया भी उड़ाई जा रही है वोटिंग को लेकर उच्छा भी देखा गया है महोबा से खबर है जहारतरेश्टरेश्टरेश्टरेश्टर चुनाव के पहले चरण में मदान की प्रकुरियार शुरू हो चुकी है महोबा जिले में भी 435 मदान केंद्रों के 925 बुतों पर वोट किये जा रही है वही सुबह 7 बजे से मदान शुरू हो गए वही कोरना गाइडलाइन्स का पालम करते हुए मदान किया जा रहे है बताने कि अपने मताधिकार का प्रयोग किया जा रहा है मताताओं में अपनी मताधिकार को लीकर खाथसा उत्साह भी देखने को मिला वही 33-35 चुनाव का अगाज हो चुका है पहले चरन का आज मदान शुरू हो चुका है माफ के जगा 18 जिलो में मतान प्रारंब हो चुका है और सुबह से ही वोटरों में उत्साह देखने को मिल रहा है खबर राय बडेली से है जहां मतान के दौरान गाइडलाइन्स का पालन नहीं किया जा रहा है जहां एक तरफ 3-35 चुनाव को लेकर जिला धिकारी वैभव श्रिवास्तम निर्दीश दिये थे कि किसी मद्दान के इंद्रों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अगर नहीं होता है तो कड़ी कारवाई की जाएगी कोर्णा गाइडलाइन्स की नियमों का पालन करना अनिवार्य होगा परंतो इसके बावजूत भी राइबरी जिले के बचरावा ब्लॉक की करनपुर गाउं में शोशल डिस्टेंसिंग की खुलेया धर्जिया उड़ाई जा रही है लेकर के लगातार जो आठकले लगाई जा रही थी उन आठकलों पर सुप्रिम कोर्ट ने विराम लगाया जिसके बाद राइबरीली में प्रतम चराण का मतदान हो रहा है आज लगातार यहां पर देखा जा सकता है कि किस तरह से जो ओटार है अपने घरों के बाहर निकले और यहां पर आकर के अपने मत का प्रियोग कर रहे है सबसे बड़ी एक बात यह है कि जिस तरह से उत्तरपदेश के मुख मंतरी योगी अदितनाथ ने सोसल डिस्टेंसिंग को ले करके बात कही थी कि जो भी मतदाता है अपने घरों से निकलेंगे तो सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए लेकिन यहां पर साथ तोर पर द पर जिस तरह से सोसल डिस्टेंसिंग के धज्जियां उड़ाएगी कही न कहीं अपने आप में बड़ा सवाल जरूर ख़डा हो रहा है लेकिन जिस तरह से त्री पंचयात अस्तरी चुनाव को लेकर के आज प्रतियासियों के भागता फैसला होना है और उसके बाद यहां क करने के लिए लंबी-लंबी कतारी नजर आई हैं विजवर्स के मादिम से आप देख सकते हैं कि कितनी लंबी कतारों में लगतार महिलाई व पुरुष मद्दान करनी के लिए नजर आ रहे हैं पंचयात चुनाव की सरगर्मियों के बीच यूपी के हाथरस सहीत 18 जिलोमी प सुरक्षा विवस्था कड़ा इंतजाम किया गया है सुरक्षा विवस्था के कड़ी इंतजाम भी किये गया है वही पहली बार वोट डालने वाले मद्दाताओं के अंदर काफी उचसाह देखने को मिला वही खबर गाजियाबाद से है जहां निरिक्षन किया गया है 958 बूतों का निरिक्षन किया गया डियम ने मद्दान स्थलों का जायजा लिया है पंचाय चनाव को लेकर यूपी के गाजियाबाद में काफी हलचल देखने को मिल रही है गाजियाबाद के डियम आजय शंक पांच लाख से अधिक है और वहीं टोटल बूत की बात करी जाए तो 998 बूत है वहीं जानकारी के मताबिक 5,221 कर्मचारियों को ड्यूटी पर लगाया गया है रुकरत अगली खबर की ओर खबर फिरोजबाद से है जहां बेकाबू होकर अचानक अनयंतरित हालत में एक ट्रैक्टर ट्रॉली पलट गई है दो दर्जन से जादा लोग गंभी रूप से घायल बताया जा रहा है घट्या थाना मटसीना छेतर की पावर हाउस के समीप की है जहां एक बड़ा हाथसा हो गया हुआ यूंक की एक ट्रैक्टर ट्रॉली असन तुलित होकर पलट गई जहनकारी के मताबिक इसमें करीब 40 लोग घायल हुए है जबकि करीब दो दर्जन से जादा लोग गंभी रूप से घायल बताय जा रहे है गौरतलब है कि सभी घायलों को फिरोजबाद के सरकारी ट्रॉमा में भी भरती कराए गया है वही अंबुलेंस चालक को जान से मारनी की धमकी दी गई है खबर फिरोजबाद से सामने आई है जहां पुलिस ने दर्ज किया है मामला और तलाश में जुट चुकी है फिरोजबाद में एंबुलेंस चालक का मैजिक चालक से हुआ जगड़ा घटना चंदरवार गीट की है जहां एंबुलेंस चालक एंबुलेंस से मरीज को बर्क्तिपुर छोड़ने को कहा तभी किसी बात को लेकर मैजिक चालक ने एंबुलेंस चालक से तेंद्र कुमार के साथ मारपीट करनी शुरू कर दी और जान से मानने के धमकी दे डाली आपको बता दे कि एंबुलेंस चालक ने 112 पर कॉल करके शिकार दर्ज कराई है थारा दक्षिन पुलस का कहना है कि शिकायती पत्र का संग्यान लेकर मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कारवाई शुरू कर दी गई है इस बुलिटिन में अभी के लिए इतना ही बने रहे है 24 ने उसके साथ